सबसे पहले पॉइंट है, बाईयोटेकनलोजी इस वन उप्ट इंपॉर्टेंट ब्रांचेस आफ बाइयोजी आफ प्लानेट सबसे पहले तो देखो, अगर आप 11-12 में है ना, तो 90% आफ बच्चे बाइयोटेकनलोजी का मतलब ही नहीं जानते हैं even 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 जो बच्चे first year में भी आ गए है न वो भी मतल़ बीटेक in bio technology कर रहे हो DSE in bio technology कर रहे हो लेकिन actual में इसका अच्छे से meaning नहीं पता है और यह नहीं पता है कि ये course करने के बाद हम क्या करेंगे अगर मैं सही हूँ सही हूँ, वो सकता है, आपको तोड़ा सा दुख तकलीफ दे, लेकिन प्लीज मुझे बताईएगा, अगर मैं सही हूँ, तो प्लीज comment box में 100% correct या 100% जरूर लिखके मुझे बताईएगा, ठीक है, बायो टेकनोजी बहुत ही important field है, जहाँ पर बायो और टेक, दोनों field का amalgamation है, mixture है दोनों field का, तो यहाँ पर main मकसद क्या है, main मकसद है, कुछ ऐसा develop करना, कुछ ऐसा prepare करना, कुछ ऐसी चीजों की research करना, जिसके तुरू हम जो human being है, उनकी life और health improve हो सके, recent में ही example है, COVID का, COVID में vaccine बनाते वक्त, जितनी जादा मदद biotechnologist ने करी है, उतनी मदद किसी भी और medical field के researches वगेरा ने नहीं की, right, तो बहुत ही important role है biotechnologist का research में, ऐसे product बनाने में, क्यूंकि आप ऐसे rare mixture हो, जिनको tech की भी समध है, और medical field की भी समझ है, इसलिए ये course इतना जादा popular हो रहा है, कि ये आपको tech की समझ दे रहा है, जो आपको relevant रखे कि 10 से 20 सालों में आगे आने वाले, क्योंकि सब कुछ AI based होने वाला है, प्लस आपको जो आपका core है, जो आपका medical profession माले है, क्योंकि ये बहुत सारे बच्चे NEET experiment करते हैं, जिनका if in case MBBS नहीं हुआ, या NEET में इतना अच second point, it also offers student the opportunity to gain experience in areas, देखे आप molecular biology पढ़ते हैं, आप biochemistry पढ़ रहे हैं, genetics पढ़ रहे हैं और bioinformatics पढ़ रहे हैं, तो ये बहुत rare combination है, जो कि और किसी भी courses में आपको नहीं मिल पाता है, it provides student comprehensive knowledge of life science as well as the skills to apply this knowledge in the biotech industry, ये आपको life skill या life science के बारे में समझाती है, कि actual में human being की body को किस चीज की requirement है, जिससे उनका survival या उनका जो health है, overall health लंबे समय तक improve हो पाए, या फिर कुछ ऐसे product डवलप करने है, जिनकी shelf life जादा हो, और जब human being उसको consume करे, तो वो अच्छा feel करे, better feel करे, राइट, चलिए, biotechnology has an application in various fields, देखे, biotechnology सिर्फ healthcare में ही नहीं, pharmaceuticals में, agriculture sector में आप अपने के रिए बना सकते है, recycling, food processing और manufacturing sector में भी बहुत ही ज़्यादा रोल है, biotechnology का, the lake of successful treatment for several diseases makes biotechnology an important area for disease prevention and cure, जैसे मैंने COVID का example दिया, सब परिशान थे कि इसका क्या effective cure होगा, क्या treatment होगा, तो वहाँ पर biotechnology ने बहुत ज़्यादा मदद करी, कुछ ऐसे problem है, बिमारिया हैं, जिनको अभी तक, लोग solution नहीं find out कर पाएं, doctors solution नहीं find out कर पाएं, उस cases में, biotechnologist की research, उनका field work, उनका experience, उनकी इन दो specific field की knowledge, bio की और tech की, बहुत ज़्यादा मदद करती है, life changing equipment, medicine, food और product को बनाने में, there is a constant demand to develop pharmaceutical formulation using, अच्छा देखिए, आज के time में बहुत ज़्यादा method तो involved हुई, जैसे कि Ayurveda है, medicine plants है, सिद्धा medicine है, उसके साथ-साथ कहीं ना कहीं, ऐसी चीज़ जो की technology friendly हो, technology friendly हो, जिसको easily हम consume कर सकें, easily हम operate कर सकें, easily हम use कर सकें, उसका life span ज़्यादा हो, तो उस case में, उसकी वज़े से, इन सारी चीज़ों की वज़े से, बायो technology field की requirement या बायो technologist की requirement काफी ज़्यादा बढ़ गई है, क्योंकि देखें, COVID के समय में भी बहुत लोगों का विश्वास बढ़ गया था, Ayurveda की तरफ, और कहीं न कहीं हमने भी start कर दिया था, वो Ayurveda practice करना, Ayurvedic medicine, herbs बगयरा को try करना, तो कहीं न कहीं लोगों का अभी continuous research in different field, the candidate who are enthusiastic about research can opt for this course, अगर आप देखें, obviously choice है, यह cutting-edge technology है, अगर आप इसमें compete नहीं करेंगे, इसमें steady नहीं करेंगे, updated नहीं रहेंगे, तो इतना useful आपके लिए field होगा नहीं, फिर आपको job search करनी पड़ेगी, rather than companies आपके पास आएं, the student who are enthusiastic to develop drug and vaccines can pursue this course, जैस मैं आपको the average annual salary of a biotechnologist graduate is somewhere around 3,5,5,5,8,8, यहां पर 30,7,6,8,8 हम हवा में बातें नहीं करेंगे, जो fact है, इंडिया में रहे कर हम इंडिया, तो हो सकता है हम किसी local college से कर रहे हो सकता है हम किसी tiad second college से कर रहे है, tiad third college से कर रहे है, उस case में average salary package रहता है, under graduate BSE in biotech का, वो अलग बात है कि आपने B.Tech in BioTech करिए जिसके और ज़ादे डिमांड है, B.S.A. से भी ज़ादा पॉपुलर है, या फिर आपने MSC कर रखी है, अपने BioTech में, या फिर M.Tech कर रखा है BioTech में, या फिर कोई Masters in BioTech मोजी जैथे Courses कर रखे हैं, अभी Courses के उपर आएंगे हम, ठ सकती है, दस लाग से ज़ादा जाएगी, दस लाग से ज़ादा चली जाएगी, तीन से पांच साल के experience के बार, तो उसके लिए Hardwork, महनत और थोड़ा सा नाम बनाना पड़ेगा आपको अपना फील में, ठीक है, चलिए, अब carry options के बारे बात कर लेता है, ये भी बात करना बह आप पीजी डिप्लोमा कर सकते हैं, मेडिकल लैब टेक्नलोजी में, आप पीजी डिप्लोमा, बायो इन्फोमेटिक्स, बहुत ही साथा पॉपुलर ए टर्म हो रही है, पेशन्स की, पेशन्स की, पेशन्स की पूरी history, civics, जेज़ग्राफी का ध्यान रखते हैं, बायो इ चीज़ें इसको प्रोवाइड करा सकते हैं, जिससे इसकी हेल्थ और ओवर हेल्थ इंप्रूफ हो सके, लाइफ साइंज में, पीजी डिप्लोमा कर सकते हैं, बायो टेक्नलॉजी में, MSC बायो टेक्नलोजी में, MSC माइक्रो बायो बायो नोजी कर सकते हैं, Master in Public Health जैसी कूर BioTech से relate करकर ही career बनाना है. Pharmaceuticals company में healthcare industry में work करना, hospital industry में work करना है. तो ये सारे courses में से कोई भी courses कर लिए, सब की बहुत अच्छे demand है. और एक time बाद आपको master degree लेनी ही पड़ती है, अपने profession में. थोड़ सा increment मिलने के लिए, प्रमोशन मिलने के लिए, हाई सेलरी मिलने के लिए, you need a master's degree after graduation, right? Leading Requitters, sir, कहाँ पर job करते हैं? Research firm में करिए, hospitals में करिए, animal husbandry firms होती है, pharmaceutical company है, laboratory है, food production firms है, ecology firms है, clinical research firms है, fertilizer manufacturers है, तो देखिए, बहुत N number of आपके पास occupations available हैं, जिनमें आप try कर सकते हैं, प्रोफेसर आप बन सकते हैं, बायो टेक्नोलोजी पढ़ा सकते हैं, ample options available हैं, job, अच्छा profile क्या रहे हैं, sir, lab technician, microbiologist, epidemiologist, safety specialist, research associate, biostatician, epidemiologist, food safety officer, lecturer or professor, research fellow, clinical research associate, biochemist, biomedical engineer, medical scientist और food scientist, जैसे profile में आप वर कर सकते हो, यह काफी शांदार profile है, और मैं जैसे बता रहे था, 3-5 साल के experience के बाद, आप 10 lakh के अबाव easily earn कर सकते हो, अगर आप अच्छी company में रहते हो, learning अपना, दखिए, यह learning वाली field है, यह updated रहने वाली field है, खुद को updated रखनी वाली field है, you never be in a position to say, I have it, मतलब मैंने कर लिया, मैंने सब कुछ knowledge gain कर लिया, यह वो field नहीं है, यह वो आप कोई general physician नहीं बन रहे हो, कि यार, सब कुछ मैंने सीख लिया, नहीं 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 यह सोच के गलती मत करीगा, तो अगर आप में कहीना कहीं वो zeal है, वो enthusiasm है, वो learning attitude है और कहीं न कहीं यह feel आपको attract करती है, तो please, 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 कहीं न कहीं इसमें सोच विचार जरूर करिएगा, क्योंकि यह बहुत important feel है, अच्छा,